नमस्कार, दिलेश देवांगन नाम है मेरा और आप सभी का DD YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। छत्तीसगढ़िया गोबर बिनही परदेसिया राज्यसभा जाही। हाँ, ये मैं नहीं कह रहा हूं, कह रहे हैं पूर्व सीएम डॉक्टर रमन सिंह जी। कांग्रेस पर तीखा हमला करते हुए रमन सिंह ने कहा, असल में छत्तीसगढ़ के दो राज्यसभा सदस्य रामविचार नेताम और छाया वर्मा का 29 जून 2022 को कार्यकाल समाप्त हो रहा है। ऐसे में कांग्रेस हाईकमान ने छत्तीसगढ़ से दो उम्मीदवारों की घोषणा की है, जिसमें उत्तर प्रदेश के राजीव शुक्ला और बिहार के रंजीत रंजन। इसी को लेकर के छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री सहित बीजेपी वालों ने तगड़ा प्रहार किया है, तगड़ा हमला किया है। कांग्रेस हाईकमान ने छत्तीसगढ़ में बाहरी व्यक्ति को यहाँ का राज्यसभा उम्मीदवार घोषित करना कितनी शर्मनाक बात है। ये बहुत बड़ा प्रहार है छत्तीसगढ़ वासियों के लिए, बहुत बड़ा अटैक है छत्तीसगढ़ वासियों के लिए कि छत्तीसगढ़ में दो ऐसे नेता काबिल नहीं हैं जो छत्तीसगढ़ के तरफ से राज्यसभा में अपनी नेतृत्व कर सकें, वहां के प्रतिनिधित्व कर सकें। बाहरी व्यक्तियों को कांग्रेस ने जगह दी है और इसी को लेकर के अभी छत्तीसगढ़ की राजनीति में खलबली मची हुई है। निम्न सदन में होते हैं लोकसभा सांसद और उच्च सदन में होते हैं राज्यसभा सांसद। संसद में देश के हित के लिए, देश के विकास के लिए नियम कानून बनते हैं। ऐसे में वहां पर काबिल व्यक्ति का राज्यसभा में जाना बेहद जरूरी होता है ताकि अच्छा निर्णय ले सकें, देश के हित को, राष्ट्र के हित को, प्रदेश के हित को मद्देनजर रखते हुए प्रतिनिधित्व कर सकें। छत्तीसगढ़ प्रदेश की वास्तविक स्थिति को भांपते हुए, समझते हुए राज्यसभा सांसद राज्यसभा सदन में जाकर के प्रतिनिधित्व करना होता है। अब ऐसे में अगर जो बाहरी व्यक्ति रहेगा, छत्तीसगढ़ से बाहर का व्यक्ति रहेगा, वो छत्तीसगढ़ की समस्याओं को कैसे कह पाएगा, कैसे समझ पाएगा? जितनी यहाँ की मिट्टी से जुड़े हुए लोग रहेंगे, वो यहाँ की समस्याओं को, वो यहाँ की हकीकत को जिस तरीके से राज्यसभा में रख सकते हैं, वैसा बाहर का व्यक्ति कैसे रखेगा? और दूसरी तरफ कई ऐसे नेता भी रहे हैं जो ये उम्मीद कर रहे थे, कांग्रेस के ही उम्मीद कर रहे थे कि हाँ, इस बार स्थानीय लोगों को मौका मिलेगा और स्थानीय छत्तीसगढ़ के ही लोग राज्यसभा सदस्य नियुक्त होकर के जाएंगे और छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व करेंगे। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। कांग्रेस हाईकमान और कांग्रेस प्रेसिडेंट सोनिया गांधी ने ये निर्णय लेते हुए दो बाहरी व्यक्तियों को मौका दिया है, राज्यसभा सांसद के लिए उम्मीदवार घोषित किया है। जैसे मैंने बताया कि छत्तीसगढ़ में खलबली मची हुई है, एक से एक अटैक कर रहे हैं, प्रहार कर रहे हैं, तीखे तीखे सवालात हो रहे हैं कांग्रेस से। भूपेश बघेल जी खामोश हैं, मजबूरी है कांग्रेस के जो प्रदेश स्तर के जो नेता हैं वो कुछ कह नहीं पा रहे हैं, चूंकि हाई कमान का निर्णय है और हाई कमान के विपरीत बोलना तो भाई खतरे से खाली नहीं होगा। और यही वजह है कि आ, कोई कुछ बोलने को तैयार नहीं है और मौका मिल गया है यहाँ पर बीजेपी को, जो लगातार कांग्रेस पर तीखा प्रहार कर रहे हैं। जायज भी है, छत्तीसगढ़ के स्थानीय लोगों को छत्तीसगढ़ की मिट्टी से पनपा हुआ, यहाँ की खुशबू, यहाँ की वातावरण, यहाँ की मिट्टी को समझने वाला व्यक्ति जब राज्यसभा जाएगा, वहाँ जब प्रतिनिधित्व करेगा तो उसकी बात अलग होगी, यहाँ की जनता को पूरा विश्वास होगा। लेकिन बाहरी व्यक्ति अगर आकर के छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व करे तो ये तो छत्तीसगढ़ के लिए बहुत ही शर्मनाक बात है। ये छत्तीसगढ़ की जनता के लिए आ, चोट पहुंचाने वाली बात है, उनके दिल को घात पहुंचाने वाली बात है कि कोई बाहरी व्यक्ति आकर के छत्तीसगढ़ का नेतृत्व करे। ऐसे में सवाल जब पूछे जाने लगे तो अलग-अलग प्रतिक्रिया आने लगी। कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी पीएल पुनिया साहब से जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जो यहाँ से जाएगा वो राज्यसभा में छत्तीसगढ़ की बातें करेगा। भाई कैसे कोई बाहरी व्यक्ति छत्तीसगढ़ की सही बातें कर सकता है, छत्तीसगढ़ की समस्याओं को कैसे रख सकता है, कैसे बोल सकता है? हालांकि ये बचाव है, चूंकि निर्णय आ चुके हैं तो कहीं ना कहीं बचाव पक्ष में कुछ ना कुछ बोलना तो पड़ेगा। पीएल पुनिया साहब ने यही कहा, कांग्रेस की जो परंपरा है उस परंपरा के आधार पर ये निर्णय लिया गया है। कैबिनेट मंत्री रविंद्र चौबे जी ने जवाब देते हुए कहा है, पार्टी के हित में यह निर्णय लिया गया है। हालांकि रविंद्र चौबे जी ने भी ये माना कि हमें उम्मीद थी कि स्थानीय व्यक्तियों को मौका मिलेगा, स्थानीय लोगों को ही इस बार प्रतिनिधित्व करने का या राज्यसभा जाने के लिए मौका मिलेगा, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। पार्टी हाईकमान ने पार्टी हित के लिए यह निर्णय लिया है, इसलिए स्वीकार है। तो कुछ भी हो साहब, पार्टी हाईकमान का निर्णय है तो मानना तो पड़ेगा। वास्तव में छत्तीसगढ़ से अगर कोई उम्मीदवार होता तो छत्तीसगढ़ के लिए सम्मान की बात थी, छत्तीसगढ़ के लिए मान की बात थी, छत्तीसगढ़ की एक पहचान की बात थी, लेकिन यहाँ पर कांग्रेस ने ऐसा नहीं दिखाया। एक बात और मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि चूँकि छत्तीसगढ़ में जो विधानसभा सदस्यों की संख्या है वो बहुत ज़्यादा है, ऐसे में 10 जून को जो चुनाव होने वाले हैं, बीजेपी के पास छत्तीसगढ़ में एक सीट को जिताने के लिए भी उनके पास वोट नहीं है। ऐसे में कहीं ना कहीं छत्तीसगढ़ में उम्मीद जताई जा रही है कि निर्विरोध यहाँ पर दोनों राज्यसभा सांसद बन जाएंगे, राजीव शुक्ला और रंजीत रंजन। तो तंज कसते हुए पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने कहा कि छत्तीसगढ़िया गोबर बिनही और परदेसिया राज्यसभा जाही। असल में भूपेश बघेल जी गोबर बिनने की सलाह देते हैं, गोबर बेचने की सलाह देते हैं, ऊपर से बोरे बासी खाने की भी सलाह देते हैं। तो कहने का तात्पर्य तंज कसने का ये है कि छत्तीसगढ़ की वासियों को, छत्तीसगढ़ के लोगों को कांग्रेस एक तरफ गोबर बिनने की सलाह देती है, दूसरी तरफ बोरे बासी खाने की सलाह देती है, और राज्यसभा भेजने की बारी आती है तो छत्तीसगढ़ से बाहर के लोगों को मौका दे दिए जाते हैं। तो क्या सिर्फ बोरे बासी और गोबर बिनते ही छत्तीसगढ़ के लोग रहेंगे, छत्तीसगढ़ की यही बस पहचान रहेगी। छत्तीसगढ़ बाहर जाकर के छत्तीसगढ़ के लोग, छत्तीसगढ़ के नेता नेतृत्व नहीं कर सकते हैं। तो ये तो सवाल खड़ा होता है, क्या इस बार इस फैसले से कांग्रेस को नुकसान होगा? 2023 में, अ, जो चुनाव होने वाले हैं वो इस पर ये निर्णय जो बाहरी व्यक्ति को यहाँ मौका दिया गया है वो कितना प्रभाव डालेगा, ये इस पर आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर लिखिएगा, बताइएगा। ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके आपके अपनों तक भी भेज दीजिएगा ताकि वो भी देख सकें, वो भी जान सकें। DD YouTube channel को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और न केवल सब्सक्राइब करिएगा, ज्वाइन करिएगा, बल्कि thanks button के साथ आप हमें सहयोग भी दे सकते हैं, आप हमारी मदद कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।